ओके यार, तो चलते हैं और अपने android डेवलपमेंट सीरीज में आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, हम लोग सीख रहे थे यहाँ पे android और हम लोग की सीरीज चल रही थी master Android development in Hindi, जिसमें हम लोग android डेवलपमेंट मास्टर करने वाले थे। ठीक है, अभी हम लोग जावा यूज़ कर रहे थे बट Kotlin भी यूज़ करेंगे अगर आप सोच रहे हो कि जावा यूज़ करेंगे या Kotlin. पिछले वीडियो में हम लोगों ने यहाँ पे कैलकुलेटर प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया था, हम लोगों ने व्यू बनाया था, उसका लेआउट बनाया था, then उसके बाद फंक्शनैलिटी भी कंप्लीट कर ली थी और मैंने यहाँ पे सबसे आसान तरीका बताया था कैलकुलेटर का लॉजिक लिखने के लिए। इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे और वो है view binding. जी हाँ, इस view binding की हेल्प से हम लोग का टारगेट क्या होने वाला है ये समझ लीजिए। हम लोग अभी तक डेटा को फेच करने के लिए फाइंड व्यू बाय आईडी लिखते थे, इस वाले मेथड को एक्चुअली अब हम लोग हटाने वाले हैं। जी हाँ, हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग एक्चुअली इसको अब हटाने वाले हैं और हम लोग डायरेक्टली रेफरेंस निकालेंगे व्यू से with the help of one class, that is view binding class. वो सब चीज़ हम लोग सीखेंगे। चले भाई, हम लोग के पास यहाँ पे नोट्स अवेलेबल है। सबसे पहले यहाँ से कुछ रेफरेंस लेते हैं, then मैं आपको बताऊंगा उस हिसाब से आपको करना है। ठीक है, सबसे पहले क्या करेगा ये view binding गाइस, समझिएगा, जो प्रॉब्लम है उन्हीं प्रॉब्लम का सोल्यूशन हमें मिलेगा। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि जितने फीचर्स आप पढ़ते हो, जितने कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हो, उनमें कहीं ना कहीं जो प्रॉब्लम्स डेवलपर्स फेस कर रहे होते हैं उन्हीं की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके नए फीचर्स को दिया जाता है, जिसकी हेल्प से डेवलपर्स और आसानी से कोड को डेवलप कर सकें या प्रोजेक्ट्स को डेवलप कर सकें। तो view binding भी क्या करता है, it makes easy to interact with views. हमारे कोड को बहुत आसानी से हमारे व्यू से इंटरेक्ट कराने के लिए ये हेल्प करेगा view binding. कैसे, मैं बताता हूँ। अभी तक हमारे पास अगर कोई रेफरेंस होता था, पहले चीज़ तो आप समझिए कि हमारे पास दो चीज़ें होती थी, एक हमारे पास एक्सएमएल फाइल होती थी और एक हमारे पास यहाँ पे कोड होता था। Actually this is actually Java या फिर Kotlin कोड, जावा या फिर हमारे पास Kotlin कोड, Kotlin कोड है, and this is actually XML and this is बोले तो ये हमारा एक बैक एंड है। बैक एंड मीन्स कि हम android की बात कर रहे हैं एंड ये हमारा फ्रंट एंड है जो यूजर को दिखेगा। यहाँ पे जावा वगैरह की या वो वाले बैक एंड के सर्वर साइड बैक एंड की बात नहीं हो रही, ये बिहाइंड the scene चलता है कोड और ये यूजर को जो दिखता है। अब यहाँ पे हमारे व्यूज होते हैं, व्यूज मतलब जो जिससे यूजर इंटरेक्ट कर पाता है, जिसको हम लोग विजिट्स बोलते हैं, व्यूज। ठीक है, तो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास एक व्यू है या एक बटन है, ठीक है, एक बटन है, तो हम लोग इस बटन के साथ जब इंटरेक्ट करते हैं तो हमें कुछ बैकएंड में काम करना होता है, कुछ भी काम करना होता है, वो कोई भी चीज़ हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपके दरवाजे पे कोई आया, घंटी बजाया, तो अब ऐसी बात है कि आपको पता चल गया अच्छा वो बंदा आया होगा, कुछ लेने आया है, तो आप सामान बटोरने लगते हो या कुछ ऐसा करने लगते हो घर पे। तो हम चाहते हैं कि यार एक्चुअली हम हमने बटन दबा दिया और बटन दबा दिया तो आप देखो तो यहाँ पे कोई ना कोई कोड हमारा एग्जीक्यूट करना है हमें, कोई ना कोई कोड हमारा यहाँ पे एग्जीक्यूट करना है, कोड एग्जीक्यूट करना है, एग्जीक्यूट करना है अपन को, ठीक है, करना है। चलो भाई कर लिया। कैसे करेंगे, सबसे पहले हमें लिसनर लगाना होता है, that mean इस बटन को हमें यहाँ से एक्सेस करना होता है बहुत बार, मतलब हमेशा ऑलमोस्ट कोई व्यू है तो हम यहाँ से हम उस व्यू को यहाँ से यहाँ पे एक्सेस करते हैं। उस एक्सेस करने के लिए हम यहाँ पे उसका रेफरेंस निकालते हैं और रेफरेंस निकालने के लिए हम यूज़ करते हैं फाइंड व्यू बाय आईडी, ये वाला एक मेथड यूज़ करते हैं। तो हम लोग का सिंपल सा प्रोसेस रहता है गाइस कि हम लोग एक्चुअली इसकी एक आईडी दे देते हैं, we will define one ID, हम डिफाइन करेंगे या हम लोग करते हैं, we actually define one ID for this button and then हम लोग इस आईडी को यूज़ करके इस find view by ID method use करते हैं और उस इस फाइंड व्यू बाय आईडी वाले मेथड को हम अपने बटन की आईडी देते हैं और ये मुझे रेफरेंस रिटर्न कर देता है व्यू का, या जो भी व्यू आप यूज़ करो उसका रेफरेंस हमें मिल जाता है। और अब ऐसी बात जब रेफरेंस मिल जाएगा तो हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट का डेटा मिल जाएगा, ऑब्जेक्ट मिल जाएगा, और ऑब्जेक्ट जब मिल जाएगा तो हम लोग क्या कर पाएंगे, हम लोग बहुत आसानी से यूज़ कर सकते हैं इस ऑब्जेक्ट को काम करने के लिए, यही ऑब्जेक्ट होगा बटन का। लेकिन जितनी बार आपको रेफरेंस निकालना होगा उतनी बार फाइंड व्यू बाय आईडी लिखना पड़ेगा। तो हमारे पास एक बढ़िया तरीका है कि हम लोग यहाँ पे view binding फीचर का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी हेल्प से हम लोग को बार बार फाइंड व्यू बाय आईडी नहीं लिखना पड़ेगा और ये हमें और आसानी से हेल्प करेगा जिससे हम व्यू से इंटरेक्ट कर पाएँ डायरेक्टली। हम लोग अपने कोड से डायरेक्टली यहाँ से इंटरेक्ट कर सकते हैं व्यू से with the help of view binding. करना क्या है देखिए, जब हम एक बार इनेबल कर देंगे, वंस इनेबल, हम एक बार क्या करेंगे, इसको अनेबल कर देंगे, वंस अनेबल्ड, तो हम एक बार एनेबल कर देंगे। जैसे ही हम इसको अनेबल कर देंगे, it generates building binding class. ये क्या करेगा, एक बाइंडिंग क्लास बना देगा। It generates binding class for each XML layout in module. तो आपके पूरे प्रोजेक्ट के अंदर जितनी भी एक्सएमएल लेआउट्स होंगे उनके लिए ये क्या कर देगा, ये एक क्लास बना देगा। And that binding class contains direct reference to all the views in layout. तो जित-, लेआउट के जितने भी व्यूज होंगे उनका सारा रेफरेंस उस क्लास के अंदर होगा। तो उस क्लास को यूज करके हम लोग डायरेक्टली उन व्यूज को यूज कर सकते हैं। ठीक है, कहने का मतलब सिंपल है कि जैसे हम बाइंडिंग को इनेबल करेंगे, जैसे भी हम लोग बाइंडिंग को इनेबल करेंगे, सपोज हमने यहाँ पे क्या कर दिया, इनेबल कर दिया बाइंडिंग। कैसे करेंगे मैं भी आपको दिखाऊंगा प्रोजेक्ट के अंदर। तो जैसे ही हमारा ये वाला काम होगा, हमारा जो एक्सएमएल लेआउट था यहाँ पे, ये एक्सएमएल लेआउट था एंड इसके अंदर ऑब्वियसली बात एक बटन थी या कोई भी चीज़ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये क्या हमारा, ये हमारा एक एक्सएमएल लेआउट है। तो जैसे बाइंडिंग फीचर ट्रू हुआ, ये वाली चीज़ ट्रू होगी, जैसे ही ये वाली चीज़ ट्रू होगी, ये वाली चीज़ कौन सी वाली, ये वाली चीज़, जैसे ही ये वाली चीज़ ट्रू होगी, मतलब आपने binding feature, view binding feature enable कर दिया है, तो क्या होगा, हर एक लेआउट, तो अभी तो हमारे पास एक ही लेआउट है, जितने भी लेआउट अवेलेबल होते हैं हर एक लेआउट के लिए यहाँ पे एक और क्लास बन जाती है। दिस इज एक्चुअली क्लास। तो मैं इसको येलो से बना दूँ, हाँ ये चीज़ है बाइंडिंग क्लास, बाइंडिंग क्लास, इसका नाम कैसे होगा मैं भी आपको बताऊंगा, ठीक है, बाइंडिंग क्लास। और इसके पास सारे रेफरेंसेस होंगे जितने यहाँ पे व्यूज हैं। कौन से व्यूज, किस किस व्यूज की मैं बात कर रहा हूँ, एक्चुअली मैं बात कर रहा हूँ इस वाले व्यूज की, इसके अंदर जो भी व्यूज हैं। तो यहाँ पे अगर बटन है तो यहाँ पे बटन का रेफरेंस होगा, यहाँ पे अगर टेक्स्ट व्यू है या एडिट टेक्स्ट है तो यहाँ पे एडिट टेक्स्ट का रेफरेंस होगा। एंड देन हम अपने कोड के अंदर जो हम कोड लिखेंगे उसके अंदर हम ये वाली क्लास डायरेक्टली यूज़ करेंगे रेफरेंसेस के लिए, हमें अलग से फाइंड व्यू बाय आईडी करने की जरूरत नहीं है। चलो भाई मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो पहले एक बार हम लोग देखते हैं कि एक्चुअली इसको इनेबल कैसे करना है। तो हमें बिल्ड फीचर्स के अंदर view binding को ट्रू करना पड़ेगा एंड दैट्स इट। किसी भी अगर हम लेआउट को इग्नोर करना चाह रहे हैं तो हम यूज़ कर सकते हैं view binding इग्नोर ट्रू, तो उस लेआउट को हम लोग इग्नोर कर सकते हैं। चलो भाई हम आ जाते हैं अपने यहाँ पे android studio के अंदर, यहाँ पे हम लोग इसको यूज़ करते हैं। तो ये हमारे पास वही कैलकुलेटर ओपन है, आ, अगर आप देख सको यही कैलकुलेटर हम लोग ने बनाया था। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो जाके देख लीजिए, ठीक है। हम लोग ओपन करेंगे अपना प्रोजेक्ट बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो हम लोग कर रहे थे, बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक नई एक्टिविटी बनाऊंगा, उसके अंदर हम लोग view binding फीचर का पूरा पूरा हम लोग कहानी समझेंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं एक्चुअली, हम लोग अपने पैकेज के अंदर एक एक्टिविटी बनाते हैं। एक्टिविटी एक्टिविटी जो होगी हमारी एम्प्टी व्यू एक्टिविटी होगी, जिसका नाम होगा हम लोग का view binding एग्जाम्पल, ठीक है। जावा में है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फिनिश कर दो। एंड इस एक्टिविटी को हम लोग एक्चुअली बनाएंगे लॉन्चर एक्टिविटी। तो हम ओपन करेंगे मैनिफेस्ट, एंड मैनिफेस्ट में यहाँ पे हमारी एक्टिविटी कहाँ गई, बाइंडिंग एग्जाम्पल वाली, ये रही बाइंडिंग एग्जाम्पल। एंड ये जो इंटेंट है ना, इस इंटेंट को मैं कॉपी करूँगा और इस इंटेंट को अपने इस एक्टिविटी में डाल दूंगा। इंटेंट बेसिकली हमारी एक्टिविटी को लॉन्चर एक्टिविटी बनाता है, वेल इंटेंट। और एक्सपोर्ट को मैं क्या करूँगा, ट्रू कर दूंगा। अब हम अपना एप्लीकेशन अगर रन करते हैं तो हमारा जो लॉन्चिंग एक्टिविटी चलेगी वो एक्चुअली हमारी view binding एग्जाम्पल वाली एक्टिविटी चलेगी जब आपका एप्लीकेशन लॉन्च होगा। ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बहुत बार बता चुका हूँ और अभी भी बता रहा हूँ, ठीक है। सो हमारा एप्लीकेशन लॉन्च हो रहा है, yes, here we go, and this is actually our activity that we have created just now, that is actually a view binding example, ठीक है। इसका हम लोग लेआउट ओपन करते हैं तो ड्रॉएबल में नहीं, लेआउट पे चलेंगे। एंड यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो हमारे पास ये रहा एक्टिविटी view binding एग्जाम्पल, ये हमारा लेआउट है। तो इसके अंदर सिंपल मैं एक बटन बनाऊंगा एग्जाम्पल को समझने के लिए, जूम कर लूँ एंड एक बटन को यहाँ से ड्रैग करके ड्रॉप कर लूँ। एंड इसको आप, क्योंकि कंस्ट्रेंट लेआउट है तो रस्सी को चारों तरफ से बांध दो, कंस्ट्रेंट लगा दो, पेरेंट के लेफ्ट से, इसका लेफ्ट पेरेंट के लेफ्ट से, इसका टॉप पेरेंट के टॉप से, इसका बॉटम पेरेंट के बॉटम से। यस, हमारा व्यू रेडी है। एंड बटन के टेक्स्ट को हम लोग बोल देते हैं, चल के यहाँ पे टेक्स्ट को हम लोग बोलते हैं click me, click me, enter कर लो, यस, सेव कर लो एंड रीरन करके एक बार देख लो कि आया है कि नहीं आया, क्योंकि यार देखो आउटपुट आना ज़रूरी है, ठीक है। तो जैसा हम लोग का एक्सपेक्टेशन है आउटपुट हमारे पास आ चुका हुआ, ये देखिए। अब जाते हैं बटन के क्लिक पे हम लोग काम करें कुछ ना कुछ, तो ये हमारा फ्रंट एंड का कोड बन गया, दैट मीन्स ये यूजर को दिखेगा। एंड इसके बैक एंड इसका जो ये जो व्यू है ना, ये आप देखो इसका जो कोड है, ये ये कोड एक्चुअली एसोसिएटेड है view binding एग्जाम्पल इस वाले एक्टिविटी से। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हम पुराना तरीका फॉलोअप करेंगे तो हमें एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा, प्राइवेट बटन टाइप का बटन मैनुअल करना पड़ रहा है। एंड देन जब आपकी एक्टिविटी चलेगी ऑन क्रिएट करते समय, तो उस समय हमें इस वेरिएबल को इनिशियलाइज करना पड़ेगा फाइंड व्यू आईडी से आर डॉट I D dot, और हमें इस बटन का एक आईडी देनी पड़ेगी। तो आ जाओ यहाँ पे एंड बटन की एक आईडी दे दो, यहाँ से भी देख सकते हो, वहाँ से भी देख सकते हो। ये देखिए आईडी बटन है ना, तो हम करते हैं view binding click button, view binding click button, और ये आ, मैं यूज़ करूँगा यहाँ पे, मैं कहूँगा आर के अंदर आईडी के अंदर view binding बटन क्लिक।
इतना आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अब हो सकता है आपके पास पूरे व्यू, क्योंकि हो सकता है कॉम्प्लेक्स व्यू भी तो, तो कॉम्प्लेक्स अगर व्यूज़ है, पूरा लेआउट कॉम्प्लेक्स है, तो उस केस में एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, हो सकता है पचास आपने विजेट्स बनाए हो या व्यूज़ लिए हो, सौ लिए हो, तो उस बार सौ बार view find view ID करनी पड़ेगी। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एंड then हम यहाँ पे button dot set on click listener लगा सकते हैं और हम यहाँ पे अपना लैम्डा या फिर हम लिसनर बना के पास कर सकते हैं। तो मैं कहूँगा टोस्ट एंड टोस्ट में लगूंगा बटन क्लिक्ड, ठीक है, रन करिए। I hope अभी तक तो हम लोग का सही चल रहा हो। तो ये हमने एक पुराना तरीका देखा कि हम लोग पहले ऐसे करते थे चीज़ों को समझने के लिए, बस हम डायरेक्ट, मैं चाहता तो डायरेक्ट भी करा सकता था। ये देखिए बटन क्लिक हो रही है, हम लोग इनेबल करेंगे बाइंडिंग फीचर को। कैसे? हम लोग आ जाएंगे अपने build dot gradle dot K T S file के अंदर, जो कि मॉड्यूल वाली है, मॉड्यूल लेवल की, इसको ओपन करेंगे एंड android के अंदर आएंगे और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बिल्ड android के अंदर आपको बिल्ड फीचर दिखेगा, मुझे तो दिख नहीं रहा, तो हम यहाँ पे आएंगे android के जस्ट अंदर, यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे बिल्ड फीचर, बिल्ड फीचर एक ब्लॉक है बिल्ड फीचर का, ठीक है। एंड इस ब्लॉक के अंदर हम यहाँ पे देखिए view binding को हम क्या कर सकते हैं, ट्रू कर सकते हैं। अब क्योंकि ये जो फाइल है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ के टी एस वाली फाइल, ठीक है, जो बिल्ड फाइल है वो K T S file dot K T S Kotlin की फाइल है, तो हम लोग कुछ इस तरह से लिख रहे हैं, अदरवाइज आपको स्पेस करके लिखना पड़ता, ठीक है। तो अभी मैं डॉक्यूमेंटेशन भी दिखा दूंगा, चलो मैं दिखाई देता हूँ। हम आएंगे यहाँ पे एंड let me open, अगर आप गूगल पे आओ सर्च करोगे view binding android, तो पहले जो क्लास, पहले जो, पहले जो वेबसाइट ओपन होगी उसी को ओपन कर लीजिएगा। This is actually official website. तो आप देखोगे यहाँ पे, ये देखिए इन्होंने दोनों एग्जांपल दे रखा है कि ग्रूवी अगर है तो आपको इस तरह से यूज़ करना है, अगर Kotlin है तो इस तरह से यूज़ करना है। तो हम लोग जो बिल्ड फाइल यूज़ कर रहे हैं Kotlin यूज़ कर रहे हैं, तो हमें इस तरह से यूज़ करना है, ट्रू, ठीक है, परफेक्ट। तो बस आपको सिंक कर देना। इतना करने के बाद आपका view binding का फीचर वो इनेबल हो जाएगा आपके प्रोजेक्ट के लिए। तो अब आप क्या कर सकते हो, उसको यूज़ कर सकते हो। जैसे आपने कंपाइल किया होगा तो एक क्लास बन गई होगी। क्लास का नाम क्या होगा मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे आप यहाँ देखोगे, जैसे आपने किया, आपको कुछ भी नहीं करना, बस आपने इनेबल किया। अब आपको ये फाइंड व्यू बाय आईडी करने की जरूरत नहीं है, ना ये रेफरेंस लेने की जरूरत है, इसको आप हटा सकते हो। आप क्या करोगे, अगर आप सर्च करोगे कि आपकी अगर एक्टिविटी है, एक्टिविटी view binding एग्जाम्पल ये वाला लेआउट फाइल है, तो आप जैसे यहाँ पे टाइप करोगे activity, activity view binding example binding, ये देखिए ये क्लास अपने आप से बन के आ गई है। नाम एग्जैक्ट सेम है, बस इसको पास्कल्स फॉर्मेट में कर दिया गया, एक्टिविटी को कैपिटल कर दिया गया, व्यू को कैपिटल कर दिया गया, बाइंडिंग को कैपिटल कर दिया, एग्जाम्पल को कैपिटल कर दिया और लास्ट में एक बाइंडिंग ऐड कर दी गई है। तो ये जो नाम जनरेट होगा, क्लास जो जनरेट होगा कुछ ऐसे जनरेट होगा। मैं बता दूं, अगर आपके फाइल का नाम है, अगर आपके एक्सएमएल फाइल का नाम है, ठीक है, मेन एक्टिविटी, तो आपकी जो क्लास जनरेट होगी वो होगी मेन एक्टिविटी बाइंडिंग, बाइंडिंग। तो ये बाइंडिंग जो एक्चुअली क्लास का जो फाइल का नाम होगा मेन अंडरस्कोर करके होगा। तो let's see, Main underscore activity dot XML. तो बस जो आपने स्नेक केस यूज़ किया था ना मेन अंडरस्कोर एक्टिविटी, वो कैमल केस बदल जाएगा और लास्ट में आपकी बाइंडिंग यहाँ से ऐड हो जाएगी, यहाँ पे ऐड हो जाएगी। ठीक है, तो कोई भी लेआउट है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप चेक करो एक्टिविटी अबाउट, जो भी फाइल का नाम होगा एक्टिविटी अबाउट बाइंडिंग, देखिए एक्टिविटी अबाउट बाइंडिंग, ये देखिए। ठीक है, तो लेआउट फाइल से मतलब है भाई, लेआउट फाइल से मतलब है, मैंने बताया ना कि अगर लेआउट फाइल का नाम मेन एक्टिविटी है तो मेन एक्टिविटी बाइंडिंग, अगर लेआउट फाइल का नाम एक्टिविटी मेन होता तो एक्टिविटी मेन बाइंडिंग। ठीक है, एक्टिविटी लॉगिन है तो यहाँ पे इस फाइल का जो नाम होगा वो एक्टिविटी लॉगिन बाइंडिंग क्लास बन गया। ठीक है, तो ये क्लास बन गया। अब इस क्लास को कैसे यूज करेंगे ये देखिए। ठीक है, कैसे यूज करेंगे ये देखिए। अब आपको डायरेक्टली लेआउट फाइल नहीं यूज करनी है, R dot layout dot activity view binding example ये फाइल नहीं यूज करनी। यहाँ पे क्या लाना है, यहाँ पे एक्चुअली आपको अपने लेआउट फाइल का रेफरेंस लाना है, बट लाएंगे कैसे ये देखिए। हम सबसे पहले निकालेंगे, हम कहेंगे activity view binding example dot, and आप देखोगे इसके पास बाइंड नामक मेथड है एक, जिसके अंदर व्यू दे सकते हैं, एक इन्फ्लेट नामक मेथड है। ठीक है, तो मैं कहूँगा कि हम लोग एक इन्फ्लेट मेथड कॉल करेंगे और यहाँ पास करेंगे आर डॉट आई डी डॉट या R dot layout dot and यहाँ पे activity view binding example pass कर दिया। और I don't think ये मुझे कॉल करने की ज़रूरत भी है। तो यार हमें यहाँ पे अपना लेआउट नहीं पास करना है, एक्चुअली यहाँ पे हमें इन्फ्लेटर पास करना है। अगर आप देखो कंट्रोल क्यू करके तो आप देखो यहाँ पे इन्फ्लेटर पास करना है, तो हम इस पेरेंट के पास एक लेआउट इन्फ्लेटर है, तो डायरेक्टली मैं यहाँ पे गेट लेआउट इन्फ्लेटर कॉल कर सकते हैं बस। ठीक है, और ये मुझे रिटर्न कर देगा activity view binding example binding का ऑब्जेक्ट। तो ये एक्चुअली हमारा view binding क्लास का ऑब्जेक्ट है। इस क्लास की हेल्प से हम लोग अपना लेआउट भी एक्सेस कर सकते हैं, लेआउट के अंदर जो रेफरेंस है उसको भी एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे पास करना है एक्चुअली आपके लेआउट का रेफरेंस, तो हम कहेंगे view binding class dot get root. Root क्या करेगा, ये देखिए आपके टॉप का जो आपका कंस्ट्रेंट लेआउट था व्यू के अंदर उसका रेफरेंस से रिटर्न कर देगा। तो मैं कहूँगा ठीक है, ये देखिए, ठीक है, तो बस इतना आपको करना है। आपको हमेशा एक्टिविटी आपकी जो क्लास जनरेटेड क्लास है उस पर इन्फ्लेट कॉल करके लेआउट इन्फ्लेटर पास करना है, जिसकी हेल्प से आपकी जो फाइल होगी वो ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाएगी। अनकन्वर्ट होने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे उस क्लास का ऑब्जेक्ट। उस क्लास की हेल्प से आप गेट रूट कॉल कर सकते हो। गेट रूट क्या करेगा, आपके लेआउट के अंदर जो टॉप सबसे ऊपर विजेट लगा हुआ है या व्यू लगा हुआ है उसका आपको रेफरेंस दे देगा और वही चीज़ आपको यूज़ कर लेनी है सेट कॉन्टेंट व्यू के अंदर या कहीं भी आपको जहाँ ज़रूरत होती है। तो मैं एक बार टॉप व्यू भी दिखा देता हूँ। अगर हम इसको ओपन करेंगे तो ये देखिए कंस्ट्रेंट लेआउट था और ये जो गेट रूट भी रिटर्न कर रहा है वो आपका कंस्ट्रेंट लेआउट रिटर्न कर रहा है। बस अब आपको क्या करना है, ये इस वाले क्लास का ऑब्जेक्ट यूज़ करना है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको लिसनर लगाना था तो जैसे ही आप view binding एग्जाम्पल डॉट लिखोगे, ये देखिए आपको बटन का रेफरेंस डायरेक्टली मिल जा रहा है, ये देखिए। देन आप सेट ऑन क्लिक लिसनर लगा सकते हो एंड बाकी सब तो आप कर ही सकते हो जैसे कर रहे थे। ऊपर कर लो, मैं कहूँगा टोस्ट लिख देंगे बटन क्लिक्ड एंड सिंपल। अब आप क्या करिए, रीरन करिए अपने प्रोजेक्ट को। अभी भी एग्जैक्टली वैसा ही आपका आउटपुट मिलना चाहिए जैसे आपको आउटपुट मिल रहा था, मिल रहा था। तो एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं भाई। I think yes, launching and click करोगे तो ये देखिए बटन क्लिक आ रहा है। मैंने दो तीन बार क्लिक किया तो थोड़ी देर तक आएगा, दो तीन बार क्लिक होके, दो तीन बार क्लिक होके आपको मिल जाएगा। यस सर, तो इस तरह से हम काम करेंगे। इसी तरह कोई ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ और सिर्फ इसी वाली एक्टिविटी को यूज़ करो। कहीं जैसे फॉर एग्जांपल आपको कहीं दूसरी जगह भी यूज़ करना था, दूसरी एक्टिविटी यूज़ करना था एक्टिविटी मेन, तो आप एक्टिविटी मेन बाइंडिंग यूज़ कर सकते हो। और अगर कहीं आपको व्यू चाहिए उसका तो आप इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हो। आप पहले इन्फ्लेट कर लो, इन्फ्लेट करने के बाद उस क्लास पे, उस क्लास के ऑब्जेक्ट पे गेट रूट कॉल कर लो। तो सिंपल दो ही स्टेप है आपको इन्फ्लेट करने के लिए। इन्फ्लेट वाला स्टैटिक मेथड है, इस स्टैटिक मेथड को कॉल करोगे अपने बाइंडिंग क्लास के ऊपर और आप अपना इन्फ्लेटर पास कर दोगे तो ये आपको उस बाइंडिंग क्लास का ऑब्जेक्ट दे देगा। उस बाइंडिंग क्लास के ऑब्जेक्ट पे गेट रूट कॉल कर लोगे तो आपको लेआउट का रूट व्यू का रेफरेंस मिल जाएगा। देन आप उसको यहाँ पे सेट कर सकते हो, सेट कंटेंट व्यू के अंदर सेट कर सकते हो। अगर आपके पास कहीं सपोज आप व्यू होल्डर बना रहे हो, कहीं भी बना रहे हो, तो आप वहाँ पे उसका यूज़ कर सकते हो। ठीक है, इस तरह से हम लोग काम करेंगे। बाकी जैसे जैसे हम लोग प्रैक्टिस करते जाएंगे हम चीज़ें सीखते जाएंगे। बट अब हम लोग फाइनली अपना view binding यूज़ कर सकते हैं कभी भी। एंड ये बहुत सारा काम आसान कर देता है आपको, हर बार manually find view I D, find view I D नहीं करना है। इसी तरह हमारे पास एक डेटा बाइंडिंग का फीचर है जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियोस के अंदर करेंगे। एंड नेक्स्ट वीडियोस के अंदर हम लोग फ्रेगमेंट्स वगैरह का भी फीचर पढ़ेंगे जो हेल्प करेगा हमारे प्रोजेक्ट को, जैसे इंस्टाग्राम प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए। ओके, सो हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में करते हैं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।